हेलो फ्रेंज, वेलकम तो गार्डन टिप्स, आइम मीता विश्णोई, ये बहुत ही ब्यूटिफुल शैंडलियर जैसे फ्लास जो है औरेंज का लगे, ये डॉंकी एर प्लांट है, उसके फ्लास है और ये जनरली एंड विंटर में इसके फ्लास आते हैं और बहुत प्रिट के यर्ज जैसा होता है, तो इसका नाम पढ़ गया है, डॉंकी एर प्लांट, ये एक कैलंग कोई प्लांट है, डॉंकी एर प्लांट, चलिए इसके के बारे में, और इसका प्रोपोगेशन का तरीका देखेंगे, जो बहुत डिफरेंट होता है, और ये प्लांट बहुत इ रहता है और multiply होता रहता है आपके गार्णी में बहुत ज्यादा की जरुवत नहीं है बस एक चीज़ है आप इसको अपने गडन में लाके लगा दीजे यह आपके पास पर्मनेंट रहेगा और खुब सारे multiply होंगे आप अपने friends, रिष्टेदारों को सब को बाढ़ सकते हैं, इतनी easily यह multiply होते हैं, reason being कि इसका propagation बहुत simple और बहुत different type से है, इसका propagation कैसे होता है, इसका propagation होता है, इसके leaf के end से एक छोटा सा baby plant निकलता है, और यह देखिए यहां से, एक तम end से, और उसमें roots भी होती है, और जब वो mature हो जात इसमें से leaf में से और जहां गिरता है वहीं पर इसका propagation शुरू हो जाता है, और वो गिरता heavy होता है, जहां पर roots होती हैं, तो जहां गिरता है वहीं पर propagation easily हो जाती है, root नीचे बहूंगें आप हो जाता है, अब मैं छोटे plantlets दिखाती हूं आपको, leave के एक दम edge में छोटे छोटे plantlets develop होते हैं, और इन में roots भी होती हैं, roots भी developed होती हैं, ये deixa brown brown देख रहे हैं, ये roots रूट्स लोवर पोशिन में होती हैं और इसको तो मैं काट रही हूं मगर जनरली यह जब मैच्योर हो जाते हैं तो यह अपने आप गिर जाते हैं और जहां पर गिरते हैं वहां पर छोटा बेबी प्लाट निकल आता है अपने आप ग्रो कर जाता है कि यह प्लांट मैं तो ले के आई थी और मैने इसको थोड़े simple potting soil में डाला था आप कैसा भी potting soil इसके लिए यूज़ कर सकते ही बहुत simple plant है अगर सैंड है तो सैंड मिक्स कर लिज़े अगर कोको पीट है तो कोको पीट मिक्स कर लिए ठोड़ा सा खनी और यह थोड़ा तो काउंड़ नियोर या वर्मी कंपूस कुछ ढाल सकते हैं एक ठीज का ध्यान रख सकते हैं कि उसकी स्वाइल वेल-ड्रेणिंग हो अगर वेल-ड्रेणिंग स्वाइल होगी तो बहुत ईजी ली लग जाएगा जा फ्लारिंग हो वाटरिंग तभी करें जब इसके टॉप लेड राई हो जाए बहुत डीप रूट्स नहीं होती तो आप इसके लिए तो शैलो पाउट्स ले सकते हो और यह सॉयल में एजी लिए लग जाता है कैसी पी सॉयल हो वेल रेनिंग हो तो बहुत ही बढ़िया है अब नेक्स रहते हैं सन यह सन इंजॉय करता है कुफ सन फेसिंग में इसको अपर रख सकते हैं तो यह बहुत अच्छी फ्लारिंग भी करेंगा ग्रों भी करेंगा थोड़ी कम लाइट है तब भी यह सवाइव कर जाता है यह इतना इसी टूग रोए दो नेक्स इसमें बहुत जादा हाइफिडर नहीं थो बहुत जादा फटिलॉइस करने कि अजिस को जैसे आप सब को फर्टिलाइज करते हैं फैब ओक्तोबर में आप तब कर सकते हैं इसको इन्फेस्टेशन इसमें बहुत ज्यादा होती नहीं है तो देखे यह इसकी सब सब्सक्राइब करें तो इतना सिंपल है कि अपने आपी ग्रो करता रहता है तो यह बहुत ही प्रिटी प्लांट है आप जरूर अपने गाड़ी में लगाएं और इसके फ्लाज इंजोए करिए आप आपको यह वीडियो अच्छा लगा अच्छा लगा तो जरूर लाइक करिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब थैंक यू